गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, आइए अगले पद्य का अध्ययन करें। पद संख्या नौ आठ तक का अध्ययन आपने किया है। कहत कत परदेसी की बात, अव अ, मंदिर अरघ अवधि बधि हमसो हरि आहार चली जात। शशि रिपु बरस सूर रिपु युग बर हरि रिपु किन्हो घात। मघ पंचक लय गयो सांवरे ताते अति अकुलाग। नखत वेद ग्रह जोरि अरघ करि सोई बनत अब खात। सूरदास बस, बस भई विरह के कर मीजे पछतात। इसमें गोपिकाओं ने भगवान श्री कृष्ण के मथुरा चले जाने पर बहुत ही पश्चाताप करती हैं, उसी का बहुत ही सुरम्य वर्णन कवि ने किया है, जिसमें बताया गया है कि संदर्भ पहले जैसे ही लिख लेंगे कि जैसे कि पूर्ववत बताया गया, प्रस्तुत पद्यांश हमारी पाठ्य पुस्तक काव्यांजलि में संकलित सूर के पद से संकलित किया गया है। प्रस्तुत अंश के प्रस्तुत पद्यांश के रचयिता महाकवि सूरदास जी हैं। प्रसंग में आप लिखेंगे कि सूरदास द्वारा रचित इस पद में गोपियों की विरह वेदना की मार्मिक अभिव्यक्ति हुई है और कृष्ण के वियोग में गोपियां मृत्यु का वर्ण करने के को तत्पर हैं और हाथ मल करके पछता रही हैं कि उन्होंने कृष्ण कृष्ण को जाने की जाने ही क्यों दिया। इन पदों के माध्यम से ये गुणागणित बैठाया जा रहा है। जैसा कि इसमें है कि वेद नखत ग्रह जोर रघि कर, तो सब जोड़ करके अभी आइए व्याख्या में इन सब का विस्तार से बात करते हैं। व्याख्या करेंगे कि गोपियां उद्धव से कहती हैं कि हे उद्धव, जैसे <clears throat> कहत कत परदेसी की बात, कहती हैं हे उद्धव उस परदेसी यानी कृष्ण की बात हम मत करो। कहा कि कहत कत परदेसी की बात, मंदिर अरध अवधि बधि हमसो हरि आहार चले जा। मंदिर अरध का मतलब हो गया कि घर का आधा भाग, अर्थात एक पक्ष, एक पखवाड़ा, पखवाड़ा कहते हैं पंद्रह दिन को। तो पंद्रह दिन, पंद्रह दिन में वो वापस, पंद्रह दिन कह के गया और वापस नहीं आया। कहा कि मंदिर अव अरध अवधि बधि हमसो हरि आहार चल जात। हरि आहार का मतलब हरि होता है शेर, यानी वह हमसे मथुरा गए तो आधा यानी पंद्रह दिन कह के गए कि मैं लौट आऊँगा, किंतु देखो ये सिंह अर्थात शेर के भोजन अर्थात शेर भोजन करता है मांस का, तो मांस में होता है महीना, एक महीने चले गए लेकिन वो लौट करके नहीं आया। कहा कि मंदिर अव अरघ अवधिवधि हमसो हरि आहार चल जाए। मंदिर अरध मने घर, मंदिर मने घर, अर्ध मने आधा, मने घर का आधा भाग, पिछवाड़ा पखवाड़ा, और पखवाड़ा के तात्पर्य पंद्रह दिन, और पंद्रह दिन से कह के गया लेकिन वो हरि आहार अर्थात हरि मने शेर, और शेर का आहार होता है मांस, मांस का मतलब महीना, महीने गुजर गए और अब तक नहीं आया। इसलिए मैंने पहले ही बोला इसमें थोड़ा सा जोड़ना घटाना पड़ेगा, तो वही है कि शशि रिपु बरस और सूर्य रिपु युग पर हरि रिपु किन्हो घात। कहा है कि कृष्ण के वियोग में गोपिकाएं कहती हैं कि चंद्रमा का जो शत्रु है हरि, शशि रिपु बरस, चंद्रमा का शत्रु अर्थात दिन, दिन जो है वर्ष के समान बीतने लगी है, यानी वर्ष के भांति लंबी हो गई है, और सूर्य की शत्रु अर्थात रात है, युग जैसी लंबी हो गई है। सूर्य रिपु युग पर हर रिपु किन्नो घात, हर अर्थात भगवान शंकर, शंकर का शत्रु अर्थात कामदेव, वो घात लगाए बैठा हुआ है, <coughs> अर्थात हमें काम सता रहा है। कहा कि मघ पंचक ले गयो सांवरे ताते अति अगुला, अर्थात कृष्ण हमारा मघ पंचक माने मघा का पांचवा नक्ष, पांचवा दिन अर्थात चित्रा जो नक्षत्र है, चित्रा का मतलब चित्त, और मघा का पांचवा दिन अर्थात चित्रा, चित्रा का मतलब दिन, चित्त, चित्त मने दिन, चित्त मने होता है मन, अर्थात कृष्ण जब गए तो हमारे मन को लिए गए, इसलिए हमें इतनी वेदना हो रही है। इस मर्मांतक वेदना को मुक्ति पाने के लिए हम क्या करें। गोपिकाएं कहती हैं कि वेद नखत ग्रह जोर रह कई सोई बनत बखात। वेद होते हैं चार और नक्षत्र होते हैं सत्ताईस, तो सत्ताईस और चार इकतीस और ग्रह यानी नौ, इकतीस नौ चालीस, इन चालीसों को यानी वेद नक्षत्र ग्रह इनको जोड़ करके और आधा करके, फिर चालीस का आधा होता है बीस, अर्थात सत्ताईस धन चार धन नौ बराबर बीस, और बीस का आधा अर्थात चालीस का आधा सत्ताईस धन चार धन नौ, इसका मतलब पूरा मिलाकर योग होगा चालीस, और चालीस का आधा बीस, अर्थात गोपिकाएं क्या खाने की बात करती हैं, बीस खाने के लिए बात करती हैं। यही कहती हैं कि वेद नक्षत्र ग्रह जोर अरह कर सोई बनत है बखा। वेद नक्षत्र और ग्रह जोड़ने से जो बनता है वह खाने को मन करता है। अर्थात गोपिकाएं क्या कहती हैं खाने के लिए, विष खाने के लिए कहती हैं। मैं मन में तो आता है कि मैं विष खा लूँ, भला हमें कौन रोक सके। भाव यह है कि वियोग व्यथा को झेलने की तुलना विष खाकर मर जाने से मर जाना ठीक है, लेकिन यह वियोग सहना ठीक नहीं है। सूरदास बस भई विरह के कर मीजे पछतात। सूरदास जी कहते हैं कि गोपियां कहने लगी कि कृष्ण के चले जाने से ही हम विरह के वशीभूत होकर दुख पा रही हैं और अब हाथ मलमल कर पछता रही हैं कि हमने कृष्ण को जाने ही क्यों दिया। इस प्रकार से काव्य सौंदर्य में भी आप लिखेंगे। सूरदास पर, सूरदास जी ने इस, इन पदों के माध्यम से थोड़ा इसमें, इस, इसमें जोड़ना घटाना आदि यह पड़ रहा है। इसमें पदों का कठिनाई का बोध होता है। चमत्कार प्रदर्शन की यह प्रवृत्ति आगे चलकर रीतिकालीन काव्य की प्रमुखता प्राप्त कर लेती है। यद्यपि आप इसको लिखें न लिखें कोई बात नहीं, हम आपको आपकी जानकारी के लिए हम बता दे रहे हैं। ये लिखेंगे, भाषा गौण हो गई है और श्लेष और अनुपयुक्त अलंकार है। ओके, अगला पद्य है, निस्दिन बरसत नयन हमारे, सदा रहति वर्षा ऋतु हम पर जब ते श्याम सुधा सिधारे। दृग अंजन न रहत निशिवासर कर कपोल भय कारे। कंचुक पट सूखत नहीं कबहूँ उर बिच बहत पनारे। आंसू सलिल सबै भई काया पल न जात रिष्टारे। सूरदास प्रभु यह परेखों गोकुल काहे बिसारे। आइए इस पद्य का अध्ययन करें। निस्दिन का मतलब होता है निस मने रात्रि और दिन मने दिन। निस्दिन बरसत नयन हमारे। काठिन्य निवारण यदि आप चाहें तो कर सकते हैं। निस दिन में रात दिन और सिधारे मने चले गए। अंजन मने होता है काजल, निशिवासर मने दिन रात, और कपोल मने होता है, कपोल मने गाल, और कर मने हाथ, कंचुकी मने चोली, उर मने हृदय, सलील मने जल, काया मने भी शरीर, और रिस मने क्रोध, परेखो मने पछतावा, बिसारे मने भुला दिया। तो निस्दिन बरसत नयन हमारे, निस दिन रात दिन हमारे नयन बरसते हैं। लेकिन प्रसंग में गोपियां कृष्ण के वियोग में, विरह में दिन रात आंसू बहाती रहती हैं। इस पद में वे अपनी इसी दशा का उद्धव से वर्णन करती है। हे उद्धव, श्री कृष्ण के चले जाने से उनके वियोग में मेरे नेत्र रात दिन आंसुओं की वर्षा करती रहती हैं। निस्दिन बरसत नयन हमारे, सदा रहती वर्षा ऋतु हम पर जब ते श्याम सुधारे। जब से कृष्ण चले गए सदैव वर्षा ऋतु हम पर छाई रहती है, अर्थात आंखों से निरंतर अश्रुधारा बहती रहती है। आँख काया की दृग अंजन न रहत निशिवासर कर कपोल भयकारे। मने आँखों में आंसू दृग अंजन न रहत निशिवासर, दिन रात अंजन में होता है काजल, दृग मने नेत्र, आंखों में काजल नहीं रहने पाता है, टिकता ही नहीं आंखों में काजल, क्योंकि आंसू के साथ बहते हुए वो बह जाता है, काजल हमारी आंखों से बह जाता है।
कर मने हाथ और कपोल मने गाल, यानी आँसू के पोछने से हाथ और एक गाल दोनों काले हो गए हैं। यही नहीं, कहा कि कंचुकी पट सूखत नहीं कबहू उर्विच बहत पनारे। यही नहीं, इस अश्रु वर्षा के कारण आंसुओं के परनाले वक्ष पर गिरते रहते हैं। ऐसा लगता है जैसे हमारा संपूर्ण शरीर ही आँसू रूपी जल से सिंचित होकर अश्रुमय हो गया हो। कहा है कि आँसू सलिल सबे भई काया अपल न जात रिश्तारे। पूरा संपूर्ण शरीर ही बिल्कुल जल हो गया है और रिस अर्थात क्रोध भला आंसुओं आंसुओं को समाप्त कर सकता, आंसुओं का खत्म कर सकता है। क्रोध तो आता है लेकिन आंसुओं को टाला नहीं जा सकता। सूरदास जी कहते हैं कि गोपियाँ कहने लगी, सूरदास प्रभु यह परेखो गोकुल काहे बिसारे। गोपियाँ कहती हैं कि कृष्ण ने गोकुल एवं गोकुल वासियों को पता नहीं एकदम विस्मित क्यों कर दिया। उन्हें कभी हमारी याद भी नहीं आती, जो हमें स्मरण करके यहाँ से चले गए, बिल्कुल यहाँ से हम लोगों को भूल करके चले गए, यहाँ से हम लोगों की याद ही मालूम पड़ता नहीं है। गोकुल काहे बिसारे, इनको एक प्रकार से गोपियों को यह एक उपालंब शिकायत भी है कि वो गोकुल को क्यों भूल गए। काव्य सौंदर्य में लिखेंगे गोपियों की विरह वेदना का मार्मिक अभिव्यक्ति हुआ है, वियोग श्रृंगार का पूर्ण परिपाक हुआ है, ब्रजभाषा का सुंदर प्रयोग है और गेय पद शैली में है, यद्यपि प्रसाद गुण से परिपूर्ण है, रूपक और रूपकातिशयोक्ति अलंकार भी। आइए अगले और ग्यारहवें पद का अध्ययन करते हैं। उद्धव भली भई ब्रज आए, विधि कुलाल किन्हे काचे घट ते तुम आनि पकाए। रंग दिन्हो हो कान सांवरे अंग अंग चित्र बनाए। पाते गरे न नयन नेह ते अवधि अटा पर छाए। ब्रज करि आवा जोग धन कर सुरत अगिन सुलगाए। फूंक सास विरह ब्रजरन संग ध्यान दरस सियराए। भरे सपूरन सकल प्रेम जल छुअल न काहू पाए। राजकाज ते गयो सूर प्रभु नंद नंदन कराए। इसमें <clears throat> प्रसंग में लिखेंगे तो पहले आप काठिन्य निवारण कर देंगे। विधि कुलाल जैसे शब्द दिया है तो विधि कुलाल में होता है विधाता रूपी कुम्हार। काचे घट मने कच्चे घड़े, अर्थात शरीर को ही कच्चा घड़ा माना गया है। गरे मने गलना और नयन मने नयन नीर यानी आंखों से बहने वाले आंसू। अवधि अटा मने अवध रूपी आच्छादन। आवा मने कुम्हार का आवा और सूरती मने स्मृति। विरह वर्जन में विरह की ज्वाला। सियराय मने शीतल कर दे। नंदन नंदन अर्थात कृष्ण। तो आप इसमें प्रसंग लिखेंगे पहले कि गोपियां उद्धव के ज्ञान योग संदेश से रंच मात्र भी प्रभावित नहीं होती और अपनी भक्ति भावना एवं प्रेम को नहीं त्यागती। वे तो यहाँ तक कहती हैं कि अपने हम गोपी रूपी घड़ों को आपने पूरी तरह पका दिया, जिस, जिसमें प्रेम जल पूरी तरह से भरा हुआ है। तो व्याख्या में लिखेंगे कि उद्धव जी, गोपियाएँ, गोपिकाएँ कहती हैं कि हे उद्धव जी, आपने ब्रज में आकर बहुत अच्छा किया। विधाता रूपी कुम्हार ने हमारे शरीर रूपी घड़े को कच्चा बनाया था। कहा गया कि विधि कुड़ाल किन्हे काचे घट ते तुम आनी पकाए, उसे तुमने आकर के पूरी तरह पका दिया है। कहा कि रग दिनो हम कान सावरे अंग अंग चित्र बनाए, और आपने पकाया ही नहीं बल्कि उसे अब उनके टूटने का भी भय नहीं है क्योंकि आपने पका दिया है, बल्कि पकाने के साथ साथ ही आपने सुंदर सा इसे चित्र अलंकारिक कर दिया है। कृष्ण ने गोपी रूपी घड़ों को अनुराग के अर्थात लाल रंग से रंग दिया है। अनुराग का अर्थात प्रेम का रंग होता है लाल, और लाल रंग से रंग दिया है और हमारे अंग प्रत्यंग पर विभिन्न प्रकार के सुंदर चित्र निर्मित कर दिए हैं। गोपियां कहती हैं कि कृष्ण के मथुरा चले जाने पर भले ही हमारी आंखों से आंसू रूपी जल बरसता रहे रहा हो। कहा कि ब्रज पहले कहा कि प्राते परे नन्हे न अवध जटा पर छाए, ब्रज कर आवा जोग निधन कर जल अलग सुलग उलगाए सुलगाए, फूंक उसास ब्रज बरहरन संग दरस सियराए। गोपिकाएं कहती हैं कि कृष्ण अपने आने की अवधि दे गए थे, उसी पर गोपियां जीवित बनी रहीं। या और उद्धव के यहाँ आकर, हे उद्धव जी, आपने यहाँ आकर आप संपूर्ण ब्रज को अपनी बातों के कुम्हार से के आवा के समान तप्त कर दिया। अर्थात इनका उद्धव जी की बातें कुम्हार के आवा के समान तपाने वाली लगती हैं, और इसीलिए गोपिकाएं कहती हैं कि आपने आकर के पूरे संपूर्ण ब्रज को तपा दिया है और कच्चे घड़े को बिल्कुल पक्का घड़ा बना दिया। इतना ही नहीं किया बल्कि गोपिकाओं का जो प्रेम था उसको बिल्कुल आपने चित्रकारी कर दिया है, सजा दिया है, उसको अलंकार में बना दिया है। और कहा कि फूंकू सास बीरा ब्रज संग ध्यान दरस सियराए, मैंने जैसे योग साधना का ईंधन जलाया और पुरानी स्मृतियों की आग सुलगा दी, हमारी निश्वासों की वायु से विरह की ऐसी लपटें उठी कि हमारे शरीर रूपी घड़े उसमें पूरी तरह पक गए। अब इनमें प्रेम रूपी जल भर लिया गया है। कहा कि भरे सपूरम सकल प्रेम जल छुअन काहू पाए। अब जब संपूर्ण जल बिल्कुल संपूर्ण शरीर प्रेम जल से भर गया है, अब इसका अब अन्य कोई इसका स्पर्श तक नहीं कर सकता। हमारे शरीर पर हमारे इस शरीर रूपी घड़े को उन्हों, उन्हीं अर्थात कृष्ण के लिए ही सुरक्षित रखा हुआ है। उनके लौटने पर उन्हें ही अनछुए शरीर रूपी घड़े सुरक्षित मिल जाएँगे। यह विश्वास यह विश्वास गोपिकाएँ, गोपिकाओं का अटूट विश्वास का है कि भरे सकल प्रेम भरे सपूर्ण सकल प्रेम जल छुअन न काहू पाए, कोई छू नहीं पाएगा। राज काजते गए सूर प्रभु नंद नंदन कर लाए। कहा है कि ये गोपिकाओं को यह अपने आप पर विश्वास है, या अपने कृष्ण के संपूर्ण प्रेम पर विश्वास है। वो उन्हें विश्वास दिलाती है कि जो नंदन नंदन अर्थात कृष्ण जो राजकाज से गए हैं, फिर वो वापस आएँगे तो वह अनछुए शरीर रूपी घड़े को प्राप्त करेंगे, ऐसा गोपिकाओं का मानना है। इस पद में भी सांगरूपक अलंकार है, भाषा लाक्षणिक है और गोपियों की कृष्ण के प्रति अनन्यता एवं पवित्र प्रेम की अभिव्यक्ति हुई है। ब्रज भाषा का प्रयोग तो है ही, साथ ही साथ वियोग श्रृंगार भी है। ज्ञान की अपेक्षा प्रेम की महत्ता का निरूपण किया गया है। प्रसाद और माधुर्य गुण है। आप इन सबको काव्य सौंदर्य में भी लिखेंगे। आइए इस पद्य का, ये सूर के पदों का ये अंतिम पद्य अध्ययन करें। अखिया हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहती रूप रस राची। ए बतिया सुनि रूखी, अवधि गनत एक टके मग जोवत, तब इतनो नहीं सूझुखी। अब यह जोगी संदेशो सुनी सुनी, अति अकुलानी दुखी। बारक वह मुखयानी दिखावहूँ, दुहि पय पिबत पतुखी। सूर सुकत हठिनाव चलावत, ए सरिता है सुखी। अखिया हरि दर्शन को भूखी। हरि दर्शन काठिन्य निवारण करेंगे। हरि दर्शन का अभिप्राय है कृष्ण का दर्शन, दर्शन की, बिल्कुल कृष्ण के दर्शन की लालायित जो आंखें हैं गोपिकाएं की, उसके लिए है। रांची मने रंगी हुई और गणत मने गिनते हुए, मग जोवत में रास्ता देखते, झूखी मने दुखी, बारक मने एक बार, पय मने दूध, पतुखी मने पत्तों के दोने में, कत मने कैसे, हठ मने हठ पूर्वक और सरिता मने नदी। इस प्रकार आप काठिन्य निवारण यदि चाहें तो लिख सकते हैं।
प्रसंग में लिखेंगे कि गोपियां उद्धव से कहती हैं कि उनकी आंखों में कृष्ण की छवि देखने की लालसा है। तुम्हारे योग संदेश को सुनकर ये दुखी हैं। ये उद्धव जी से इस प्रकार का एक उपालंब है। कहती हैं कि तुम्हारे योग संदेश को सुनकर ये दुखी हैं। हम आपको यह बताना चाहती हैं कि आपके ज्ञान और योग संदेश का हमारे ऊपर कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा। ये कहती हैं गोपिकाएं, और जो बताती हैं, जो कहती हैं, वो आप व्याख्या में लिखेंगे। सूरदास जी द्वारा इस पद में गोपियां उद्धव जी से कहती हैं कि हमारी आंखें तो श्री कृष्ण के दर्शन के लिए लालायित हैं कि यहाँ हरि दर्शन की भूखी और कैसे रहती रूप रसराची ये बतियां सुन रूखी। कहा है कि ये कृष्ण के सौंदर्य रूपी रस में रंगी हुई आंखें तुम्हारे योग साधना रूपी बात न सुनकर भला कैसे रह सकती हैं। कृष्ण के आने की अवधि को गिनते हुए यह एकटक दृष्टि उनकी राह देखते हुए इतनी दुखी हुई, इतनी दुखी भी नहीं हुई जितनी कि तुम्हारे नीरस बातें सुनकर हुई है। क्या तुम्हारे द्वारा दिए गए योग के संदेश को सुनकर ये आंखें अत्यंत व्याकुल हो गई हैं। कहा कि यह यह योग संदेश सुन सुन अति अकुलानी दुखी। ये उद्धव, आप हमें कृष्ण का वह सुंदर मुख एक बार दिखा दो जब वे दोनों दूध दूह कर पी रहे हो। कहा कि एक बारक वह मुख आन दिखाओ दुई पै पिवत पतोखी। और सूर सुकत हटि नाव चलावत ये सरिता है सूखी। कहती हैं गोपियां कि हे उद्धव जी, एक बात समझ लो, रेत में नाव चलाने का प्रयत्न मत करो, अर्थात हमें योग साधना एवं निर्गुणोपासना की शिक्षा मत दो। तुम्हें यह प्रयास, तुम्हारा यह प्रयास उसी तरह असफल हो जाएगा जैसे सूखी नदी की बालू में नाव चलाने का प्रयास असफल हो जाता है। काव्य सौंदर्य में आप लिखेंगे कि गोपियों का कृष्ण के प्रति अनन्य प्रेम भावना व्यक्त हुई है, वियोग श्रृंगार है और ब्रज भाषा का सुंदर प्रयोग है, लाक्षणिक पदावली का प्रयोग किया गया है और निर्गुणों, निर्गुण का खंडन एवं सगुण का मंडन है इस पद के माध्यम से। बालू में नाव चलाना एक प्रकार का मुहावरा भी है, इस वक्रोक्ति अलंकार है और संपूर्ण पद में अनुप्रास अलंकार है। इस प्रकार से आज इस पद का समापन हुआ। अगले दिन आप तुलसीदास का पढ़ेंगे।